चाय रखी हो गैस पर और झटपट कुछ चटपटा खाने का मन करे तो पाँच मिनट में बनाकर तैयार कीजिएगा इस नाश्ते को गेहूँ के आटे से। इस नाश्ते को बनाने के लिए अलग से कुछ भी तैयारी नहीं करनी पड़ती है। जब तक हमारी चाय बनती है, नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। बाहर से क्रिस्पी और अंदर एकदम चटपटा, स्वादिष्ट और तीखा। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपनी रसोई में। आशा करती हूँ आज की recipe आपके लिए हेल्पफुल होगी और अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और चैनल को भी subscribe kijiega। चलिए नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर चाय रख ली है, साथ में फटाफट से लगा रही हूँ आटा। तो इसके लिए एक cup गेहूँ का आटा और थोड़ी सी इसमें डालनी है ajwain. और ajwain को ना इस तरीके से क्रश करके डालेंगे तो इसका स्वाद और ज़्यादा आता है। और खाने में जैसे हम पूरी पराठे के साथ नॉर्मली भी डालते हैं ajwain तो इसका स्वाद मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। इसमें मैंने थोड़ा सा रेड चिली फ्लेक्स डाल दिए हैं, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और नमक डाला थोड़ा सा थोड़ा सा घी भी डालेंगे। बस नॉर्मल जैसे आटा लगाना है उससे थोड़ा सा सख्त लगाएँगे। गूँथते टाइम हम यहाँ पर थोड़ा सा सख्त, यानी कि जैसे आटा लगाते हैं उससे थोड़ा सा सख्त रखना है। इसको रख देते हैं साइड में। तब तक हम यहाँ पर दो आलू ले लेते हैं। तो मेरे पास यहाँ पर बॉयल आलू थे और इनको मैं मैश कर रही हूँ, चाहे तो इनको कद्दूकस भी कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं आलू मैशर से इनको हल्का सा यहाँ पर इस तरीके से दबा दूँगी। बस थोड़े से इसके टुकड़े से रहने चाहिए। और आलू मैंने यहाँ पर मैश कर लिया है। इसमें मैंने एक छोटी साइज़ की प्याज भी कट कर ली है और थोड़ी सी मेरे पास यहाँ पर शिमला मिर्च थी हरी और थोड़ी सी लाल। और यहाँ पर चटपटा तीखा बनाने के लिए हरी मिर्च डालेंगे कट करके। यहाँ पर डालेंगे धनिया की पत्तियाँ और कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके इस तरीके से डाल देंगे। यहाँ पर स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, एक चम्मच डालेंगे इसमें आमचूर पाउडर, चाहे तो चाट मसाला वगैरह भी डाल सकते हैं या फिर मैगी का मसाला भी। एक चम्मच यहाँ पर फ्रोज़न मटर थी मेरे पास, यानी कि सब्जी के लिए मैंने निकाली थी, एक चम्मच इसमें से निकाल करके आलू की स्टफिंग के साथ यहाँ पर और वेजिटेबल के साथ डाल देते हैं। नमक मिर्च आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, जितना चटपटा तीखा आपको चाहिए उसके हिसाब से आप इसमें मिला कर रख दीजिएगा। अब एक बार हम आटे को फिर से निकालेंगे और हाथों से अच्छे से इसको एक बार अच्छे से खूब सारा यहाँ पर मसल लेंगे ताकि आटा हमारा एकदम से सेट हो जाए। इसको हमने गूँथते टाइम पानी का इस्तेमाल कम करा था, जैसे कि हम पूड़ी वगैरह के लिए करते हैं, आटा लगाते हैं, थोड़ा सा सख्त रखते हैं। अब उसी भांति हमने इसके यहाँ पर लोइयाँ तोड़नी है, पेड़े बनाने हैं। जैसे हम पूड़ी के लिए बनाते हैं तो एक ही साथ हम सारे पेड़े बनाकर तैयार कर लेते हैं, जब तक हमारा जो तेल है फटाफट गर्म हो और हम फटाफट अपने नाश्ते को बना सकें। पेड़े हो गए तैयार, बाकी को हम रख देते हैं ढककर। एक पेड़ा उठाएँगे।
और इसको हम बेलेंगे। पथरण का इस्तेमाल नहीं करना है। आटा हमारा अच्छा सा सख्त लगा है तो इसके लिए हमें पथरण की आवश्यकता भी नहीं पड़ रही है। इसको मैंने एकदम सा पतला बेल रखा है पापड़ की भांति। अब एक चाकू लेना है और साइड से इसकी स्ट्रिप्स निकाल करके आटे के साथ मिला लेना है और फिर इसी तरीके से बना लेंगे। और हमें चाहिए यहाँ पर चौकोर शीट। और ये नाश्ता ना जल्दी बन के तैयार हो जाता है, जितना पतला रखोगे उतने ही जल्दी फटाफट से फ्राई भी हो जाते हैं और कुरकुरे बनते हैं। एक चम्मच गेहूँ का आटा, थोड़ा सा पानी डालकर गाढ़ा सा इसका हमने इस तरीके से घोल बना लेना है। अब अंदर की स्टफिंग लेनी है, जो शीट हमने यहाँ पर चौकोर इसके लिए बेल रखी है, यहाँ पर हम अंदर की स्टफिंग रखेंगे और साइड साइड के चारों कोनों को यहाँ पर हम खुला छोड़ देंगे। और इसको जब हम बंद करेंगे तो ये फटे ना और मसाला भी ज़्यादा नहीं भरना है। साइड साइड से जो हमने इसके लिए यहाँ पर आटे का घोल तैयार किया है उसको लगा लेते हैं हल्का हल्का, ताकि इसके जो किनारे हैं वो अच्छे से आटे से चिपक जाए। तेल में फ्राई करते टाइम भी कम ही चांस रहते हैं इनका फटने का, क्योंकि अच्छे से बंद हो जाएगा। अब एक साइड से उठाना है, दूसरी तरफ अच्छी तरीके से यहाँ पर ज्वाइंट कर लेना है और इसको दबा लेना है ताकि जो इसकी किनारियाँ हैं अच्छे से चिपक जाए, जो हमने इसमें सैलरी लगा रखी है। अब ये बिल्कुल भी निकलेगा नहीं। अब चाहे तो ऐसे भी इसको रख सकते हो सिंपल सा, और चाहे तो थोड़ा सा आप शेप देने के लिए यहाँ पर खाने वाला कांटे का इस्तेमाल करना है और थोड़ा सा सूखे पत्थर में डिप करना है और इस तरीके से हल्के हाथों से थोड़े से सांचे जैसे बनाने हैं। हल्का हल्का सा डिज़ाइन यहाँ पर हमने इसमें डाल दिया है और ये पहला नाश्ता हमने यहाँ पर बनाकर तैयार कर लिया। इसको रख लेते हैं हम प्लेट में। पेड़े तो हमने इसके पहले बनाकर रख दिए हैं एक ही साथ। उसी तरीके से इसकी शीट भी आप एक साथ बेल करके कट करके साइड में रख दें। और फिर स्टफिंग भरना तो जल्दी जल्दी हो जाता है। बाहर इसकी सैली लगानी है और इसको बंद करना है और हल्का सा यहाँ पर इसमें डिजाइन डालना है। जितने भी आटे के हमने पेड़े बनाकर तैयार किए थे उनको मैंने चौक और शीट में यहाँ पर बेल लिया है और साइड के जो किनारे हमने कट करके रखी थी उनको फिर से बेल करके तैयार हो गए हैं। और अब हम तेल रख देते हैं गरम करने के लिए और साथ में इसके साथ खाने के लिए एक झटपट सी चटनी भी बना लेते हैं। अगर हरा प्याज है तो हरा प्याज डाल सकते हैं, नहीं तो नॉर्मल प्याज भी डाल सकते हैं। तो मेरे पास यहाँ पर हरा प्याज था, उसी से मैं चटनी बना रही हूँ। तो हरा प्याज, हरा धनिया, पुदीना और हरी मिर्च, इन सबको हम ग्राइंडिंग जार में डालेंगे। प्याज थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे बीच बीच में। स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे एक चम्मच के बराबर। थोड़ा सा पानी या फिर दही आप डाल सकते हो। और इसमें ढक्कन लगाना है और चटनी को एकदम सा फाइन सा पेस्ट बना लेना है।
तो हरे प्याज, हरा धनिया, पुदीने की ये चटनी हो गई है तैयार। इसको हम निकाल लेते हैं, साइड में रख लेते हैं। साथ में तेल भी अच्छे से गर्म हो गया तो नाश्ते को हम फ्राई कर लेते हैं। चटनी बन के साइड में रख लेते हैं और जितनी एक बार में आएंगे एक साथ हम ढेर सारा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके इनको फ्राई करेंगे। तीन या चार एक साथ रखेंगे। तेल इतना गर्म है तो जल्दी जल्दी फ्राई हो जाएंगे। अब सारे नाश्ते में अच्छा सा कलर आए इसके लिए हमने चम्मच या फिर एक लकड़ी की स्टिक से इस तरीके से या स्पैचुला से अल्टाते पलटाते हुए और साथ में यहाँ पर गैस का फ्लेम पे भी लो और मीडियम पे रखना है और अच्छे से कलर आने तक इनको फ्राई करना है, क्रिस्पी होने तक। पहला बैच हमने निकाल लिया है यहाँ पर और थोड़ी देर हम इसको यहाँ पर छन्नी में रखेंगे। तेल गर्म है और जितने एक बार में आ जाएंगे उतना हम इसमें डालेंगे, नहीं तो अल्टाने पलटाने में भी दिक्कत आती है। तो हम कम कम मात्रा में ही हम इनको फ्राई करेंगे, तभी ज़्यादा क्रिस्पी भी बनेंगे और जल्दी जल्दी फ्राई भी होंगे। सारा नाश्ता मैंने फ्राई कर लिया था और एक बार गरम तेल में फिर से इनको निकाल लिया है। तो दोबारा फ्राई करने से और ज़्यादा क्रिस्पी भी हो गए और बढ़िया से इक्वल इनमें कलर भी आया है। तो गेहूं के आटे का ये नाश्ता आजकल बारिश का मौसम है तो आप भी एक बार ज़रूर से इस रेसिपी को ट्राई करना। साथ में हमने इसके साथ खाने के लिए एक स्वादिष्ट सी चटनी भी बनाई है हरे प्याज की और हरा धनिया पुदीने की। ज़्यादा दिन तक फ्रिज में रखनी है तो प्याज का इस्तेमाल नहीं करना है, प्याज बहुत जल्दी स्मेल मार देता है और एक या दो दिन तक तो आप फ्रिज में इसको रख सकते हो या फिर सॉस के साथ इंजॉय कर सकते हो। नाश्ता हमारा ऑलरेडी बन गया, साथ में यहाँ पर चाय बन गई है। अब हम इनको यहाँ पर टेस्ट कर लेते हैं। बाहर से तो क्रिस्पी है, अंदर इसका जो मसाला है किस तरीके से दिख रहा है। हमने अंदर की स्टफिंग में हल्दी का इस्तेमाल नहीं किया था। आलू को ज़्यादा नहीं मसला था, बस जितनी हमने वेजिटेबल डाली थी उतनी अच्छी सी इसमें दिख भी रही है। इनका स्वाद का तो कहना ही क्या। तो आजकल के इस समर सीजन में झमाझम बारिश चल रही है और डेली कुछ कुछ खाने का मन करता है, जैसे kachori पकौड़ी। तो गेहूं के आटे का इस नाश्ते को एक बार आप ज़रूर से ट्राई करना, जल्दी बन जाता है। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.